हेलो दोस्तों, हम सभी जानते हैं, सेर जंगल का राजा और सिकारियों का भी सिकारी होता है जब एक साथ फिर लंबा और धाइसो किलो वजनी सेर, जिसकी एक दाहर से ही पुरे जंगल में कौक उसर जाता है किसी भी जानवर के सामने आ जाए, तो वो दिन दिवाकर भागने में ही अपनी भलाई समस्ता है मगर क्या आपको पता है, जंगल में ऐसे बहुत से जानवर भी हैं, जिनके सामने सेर भी जाने से बचना ही चाते हैं और नजने कितने ही बार ये जानवर सेर पर भी भारी पड़ जाते हैं दोस्तों किछली वीडियो में हमने 5 ऐसे ही जानवर के बारे मापको बदाय था जो कि कई मोकों पर सेर भी भारी पड़ गए थे और आज की इस वीडियो में हम आपको पांच ऐसे ही और जानवर के बारें बताएंगे जिनका खौफ जंगल के राजा को भी जैज से जीने नहीं देटा नमबर एक पर जो जानवर सामिल है किसी को भी नहीं लग सकता कि ये सेर को भी मार पाए तो दोस्तो तैयार हो जाएए हमारे साथ चलने के लिए आज की इस रोमाचक सफ़र में नमबर पांच पर सामिल है हिपो पर्टेमस दोस्तो हिपो की तागत के क्या ही कहने जिसकी एक बाइट में ही 2000 PSI की पावर हो कौन इसके जबनों के बीच में आना चाहेगा जिसको ये 180 डिगरी तक कोल सकता है अब इस सोते हुए हिपो को देखकर ये सेर यहां तो इसको सरीप समझने की भूल कर बैठा है या फिर ये इसको अक्ना सिकार मान बैठा है ये नहीं जानता ये हिपो इसका ही काल बन सकता है जैसा ही हिपो को इसके आने का पड़ा चला हिपो का गुसा साब्सक्रे आस्मान पर आ गया और ये जंगल के राज़े को ही दवाने लग गया इस सेर की किस्मत कफी खराब निकली जो इसके जवडों के बीच माकर प्री जानकाव बेठा है दोस्तो हाती जमीन पर पाई जाने वाला दुनिया का सबसे बड़ा जानवर है बलही हाती के बच्ची का सिकार कोई भी सेर आसानी से कर ले मगर एक 4-6 तन तक वजनी और 3 मीटर उचे हाती के सामने सेर कही नहीं ठिक सकता हां सेर भले ही अपने पंजोर जबनों से हाती को ऐसे खाव दे सकता है जो कुछ टाइम बाद इंफेक्शन से हाती की जान ले ले मगर आमने सामने के कॉम्बेक में हाती का प्रड़ा ही हमेशा भाई रहता है अमेरिकन कॉंटियंट में पाये जाने वाले गिजली वेर सेर से वजन में दो गुना तक होते हैं अगर ताकत और पंजो की बात करें तो यहां भी सेर से ये काफी आ गही होता है अगर सेर को इससे हराना हो तो इसके सकल्प को जवडों से करच़ करके हरा जा सकता है और अगर सेर ऐसा नहीं कर पाता जो कि कर पाना वैसे भी नमुम्जीत है तो सेर की हार लगvalue कते ही रहती है नमबर दो पर सामिल है silver bag gorillas ये 500 किल तक तागत वर जैनवर की हाइट 6 फिट तक हो सकती है वजन में भले ही ये कुछ एक जैसे हो मगर लंबाई में सेर 8 फिट तक हो सकते हैं जहां सेर को कुछ एडवांटेज मिल जाता है मगर दोनों के स्टेंडना और मुसीवत में एगरिशन की बात करें तो गोईला सेर से कफी आगे है और अगर सेर को इसको हराना है तो सेर के पास काफी कमवक्स होता है और अगर फाइट लंबी चल गई तो फिर सेर का हारना लगभग पही है नमबर एक पर सामिल है जिराप वैसे तो जिराप के पास नुकले पंजवर तेज़ात नहीं होते है और ना ही इसका सभाव भी अक्रामक होता है मगर इसके पास एक ऐसा खरक्यार है जो बलबर में ही किसी सेर की जान ले ले दरसल जिराप अपने पेरों से चारों करल किक कर सकता है और इसकी एक किक में 2000 PSI की पावर होती है जो कि एक जटके में सेर की जान ले लेगी और जगल में ऐसा कई बार होवी चुका है एक जिराप को मार पना तक तक मुम्किन नहीं होता जब तक कि उसको जमीन पर गिराया ना जाए और खड़े हुए जिराप की गर्दन तक पहुंच पाना सेर के बस की बात नहीं होती इसलिए एक अकेरा सेर जिराप से दूर रहने में ही अपनी भलाई समझता है दोस्तों उमीर है आपको ये वीडियो पसंदाई होगी और आगर भी ऐसे ही वाइड टेक जानने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ला भूलें क्योंकि हम ऐसे ही वीडियो लाते रहते हैं